Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए नई वीडियो ला रहा हूँ और वीडियो किसके लिए है आपको बोर्ड पे दिख रहा है क्या, explaining new pattern for class 10th and 12th CBSE। जैसे कि आपको पता है कि अभी रिसेंटली ही CBSE ने क्या किया हुआ है, नया पैटर्न लाया है क्लास 10th और 12th के लिए। तो सबसे पहले देखते हैं ये पैटर्न प्रीवियस क्या था। प्रीवियस पैटर्न आप सबको पता है कि फाइनल में एक ही एग्ज़ाम हुआ करते थे, लास्ट में हमारे क्या होते थे, सिर्फ एक ही एग्ज़ाम हुआ करते थे, ठीक है। और उसी के ऊपर आपको मार्क्स अलॉट किए जाते थे, उसी के ऊपर आपको क्या दिए जाते थे, मार्क्स दिए जाते थे। मगर अब इस बार कोविड की सिचुएशन की वजह से पैटर्न क्या कर दिया उन्होंने, चेंज कर दिया, ठीक है। तो ये वीडियो आपके लिए देखना बड़ी इंपॉर्टेंट है और इसके अंदर मैं थोड़े से टाइम पे आपको पूरा A to Z clear करने वाला हूँ कि क्या CBSE करने वाला है आगे, ठीक है। तो CBSE ने इसमें सबसे पहले क्या कर दिया है, जो आपका सिलेबस है, किसी भी सब्जेक्ट का क्लास 10th और 12th का, उसको CBSE ने दो टर्म्स में डिवाइड किया है। क्या किया हुआ है, दो टर्म्स में डिवाइड किया है, टर्म 1 एंड टर्म 2। इस छोटे से चार्ट में आपको पूरा समझ आ जाना है, ठीक है। अब क्या बोला हुआ है उसने, जो ये टर्म 1 है इसमें 50% सिलेबस आना है और जो टर्म 2 है उसमें भी कितना परसेंट आना है, 50% सिलेबस आना है, ठीक है। फिर क्या बोला है, जो ये टर्म फर्स्ट है आपकी, इसमें जो टाइम है जो CBSE ने आपको देना है पेपर करने के लिए, वो टाइम आपको बोला है 90 मिनट्स, 90 मिनट्स, ठीक है। और जो इसमें आपको टाइम दिया है CBSE ने, वो बोला है आपको 120 मिनट्स, ठीक। तो ये आपको टाइम मिलना है दो टर्म्स में, आपके दो टर्म्स में पेपर होने हैं, ठीक। उसके बाद CBSE ने क्या बोला है, जो ये फर्स्ट टर्म है ये आपका बेस्ड होगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जिनको हम MCQs बोलते हैं। और जो ये सेकंड टर्म है ये आपका बेस्ड होगा short answer type questions and long answer type questions, ठीक है। इसमें MCQ आपके नहीं आएंगे और ये आपका वैसा ही होगा जैसे प्रीवियस होता था रिटन फॉर्म में, जैसे आप लिखते हो आंसर शीट्स पे, जो आपको शीट्स अलॉट होती हैं बोर्ड से, वैसा ही होगा। मगर जो ये MCQ होगा ये आपका होगा OMR sheets पे, OMR sheets पे। अब OMR sheets होती क्या है बेसिकली मैं आपको बता दूं, ये ऐसे आपको एक शीट मिलेगी, ठीक है। उसके ऊपर आपको पहले डाटा लिखना है, नेम, रोल नंबर वगैरह। जैसे आपको फर्स्ट ऑप्शन है तो उसके ऑप्शन दिए होंगे A B C D, उसके नीचे आपको स्पेस दी होगी। अगर सपोज आपको लग रहा है MCQ में फर्स्ट क्वेश्चन का फोर्थ ऑप्शन है तो आप उसको सर्कल से ऐसे मार्क कर लोगे, ठीक है। तो फिर ये OMR sheet में ऐसा होगा, मतलब आपको बस मार्क करना है, बब्बल मार्क करना है और पेपर आपका हो गया। OMR sheet का मीनिंग ये है, ठीक है। अब ये सिलेबस CBSE ने बोला हुआ है कि हम CBSE में जो 10th और 12th है उनका सिलेबस, उनके एग्जाम ऐसे कंडक्ट करवाएंगे, ठीक है। I hope आप समझ रहे होंगे। ये जो आपका फर्स्ट टर्म है, ये जो आपका फर्स्ट टर्म है, CBSE के नोटिस के अकॉर्डिंग ये नवंबर टू दिसंबर में होना है। नवंबर से दिसंबर में आपका फर्स्ट पेपर जो फर्स्ट टर्म है वो कंडक्ट करवाएगा। तो ये 2 मंथ्स है, नवंबर भी पूरा लगेगा, दिसंबर भी पूरा लगेगा। तो आपके जो ये पेपर है ये 8 वीक्स में होंगे। ये कितने वीक्स में होंगे? 8 वीक्स में। पहले क्या होता था, एक ही महीने में पेपर होते थे, ठीक है। अब उन्होंने 2 मंथ रखे हैं। और जो ये वाले पेपर हैं ये आपके सिंपल बोर्ड शीट्स पे होंगे। ये किस पे होंगे? आपके बोर्ड शीट्स पे होंगे, जैसे मैंने आपको बोला पुराने रिटर्न फॉर्म में। और ये आपके पेपर होंगे मार्च टू अप्रैल। ये आपके पेपर हो रहे हैं कब? मार्च टू अप्रैल, ठीक है। तो ये CBSE ने बताया हुआ है आपके सिलेबस के बारे में। अब जो ये MCQ आएंगे, जैसे कि मेरा चैनल मैथ्स के लिए है, ठीक है, मैं मैथ्स टीच करता हूं, तो मैं आपको मैथमेटिक्स के बारे में बताऊंगा। जो ये आपके MCQ हैं, ठीक है, मैथ्स में आपको क्या क्या फॉलो करना है। मैथ्स में आपको MCQ के लिए एक NCERT follow करनी है, ठीक है। दूसरी आपको NCERT exemplar follow करनी है, NCERT exemplar follow करनी है। और तीसरी कोई भी एक स्टैंडर्ड बुक, आप उसमें RD Sharma ले सकते हो, आप उसमें RS Agarwal ले सकते हो, आप उसमें अरिहंत की ले सकते हो। कोई भी एक स्टैंडर्ड बुक आपको फॉलो करनी है। तो आप देखोगे कि जो आपके MCQ हैं ये आपके सब के सब आप क्रैक कर सकते हो। क्लियर है? सिर्फ NCERT से इस बार कुछ भी नहीं होने वाला है, क्योंकि आपको पता है जो NCERT है, जब आप मैथ की टेक्स्ट बुक देखोगे, हर एक्सरसाइज के लास्ट में उन्होंने 2 या 3 क्वेश्चन MCQ दिए हैं, उन 2 या 3 क्वेश्चन से कुछ भी नहीं होने वाला, ठीक है। तो NCERT और NCERT exemplar अगर आप करोगे, अगर आप पहले फर्स्ट 2 ही करते हो तो आपका ठीक ठाक नंबर आ सकते हैं। मैं आपको ये नहीं बोल रहा 100% आएंगे, मतलब अच्छे खासे आ सकते हैं, मगर जैसे आपने कोई स्टैंडर्ड बुक भी उसके साथ इन्वॉल्व की तो आपके नंबर 90+ आएंगे ही आएंगे। क्लियर है? और ये सब कुछ मैं आपको अपने ही चैनल पे किस सब्जेक्ट के रिलेटेड, ओनली मैथ, मैथमेटिक्स के रिलेटेड जो भी ये term 1 term 2 specially MCQ, पहले मैं MCQ पे फोकस करूंगा, ठीक है। ये शॉर्ट आंसर तो सब कर लेते हैं, मैं करूंगा MCQ पे फोकस। तो आने वाली वीडियोस में मैं आपको MCQ करवाने जा रहा हूं। टोटल MCQ हम जितने भी करेंगे वो हम करेंगे 50% सिलेबस के अकॉर्डिंग। 50% मतलब आपका पेपर है, पेपर ए मतलब चैप्टर फर्स्ट से 6 तक, रिलेशन फंक्शन से एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स तक हम ये सब के सब क्या करेंगे, आपके एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। और इसके लिए अगर आप चाहते हो कि एमसीक्यू आप पढ़ो और आपके मार्क्स हैं, मैं आपकी सब बुक्स कवर कर लूंगा। मोर ओवर मैं आपके नेट से भी एमसीक्यू उठाऊंगा, मोर ओवर हम जो जेईई मेंस के पुराने पेपर हैं उनसे भी एमसीक्यू उठाएंगे, एमसीक्यू देखेंगे, जो कंसेप्ट यूज हो रहा है वो उसके अंदर देखेंगे, सीखेंगे और उसके बाद हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, अगर आप चाहते हो कि ये एमसीक्यू हम करें तो आपको क्या करना है, आपको मेरे साथ हर वीडियो फॉलो करनी पड़ेगी। अब आज मैं आपकी वीडियो डाल रहा हूं जिसमें न्यू पैटर्न बताया मैंने। अब कल से मैं आपके एमसीक्यू की वीडियोस रोज की अपडेट करने वाला हूं। तो आपको करना क्या है, आपको इस चैनल से जुड़े रहना है और अपने डाउट्स क्लियर करते रहना है। ठीक है, अगर आप फर्स्ट लेक्चर से ही मेरे साथ जुड़ोगे तो आप देखोगे अभी आपका जुलाई चल रहा है, ठीक है, अगस्त सितंबर तक हम ये फर्स्ट 6 चैप्टर कंप्लीट कर देंगे। हम जुलाई अगस्त सितंबर तक ये फर्स्ट 6 चैप्टर आपके कंप्लीट कर देंगे। ठीक है, और अक्टूबर हमारे पास रहेगा, उसमें हम दोबारा कोई टेस्ट कंडक्ट करेंगे, मॉक टेस्ट वगैरह, वो आपका ले लिया करूंगा। ठीक है, तो आपने क्या करना है, मेरे साथ चलना है और ये जो सीरीज है आप इसके साथ साथ प्रैक्टिस भी करना और साथ साथ पढ़ते भी जाना। अब सीबीएसई आगे क्या बोलता है, सीबीएसई बोलता है अगर कोविड की सिचुएशन बिल्कुल खत्म हो जाती है, मतलब आपके स्कूल पहले की तरह लगते हैं जैसे पहले लगते थे, तो ऐसे ही मार्क्स मिलेंगे आपको, तब भी आपको 2 ही टर्म्स देने हैं। मतलब अगर कोविड की सिचुएशन है तब भी 2 टर्म्स, अगर कोविड की सिचुएशन नहीं है तब भी आपको क्या देने हैं, 2 टर्म्स देने हैं। स्टूडेंट्स, अगर किसी वजह से, कोविड की वजह से अगर आपका टर्म 1 नहीं हो पाता है, अगर आपका टर्म 1 स्कूल्स में या किसी सेंटर में नहीं हो पाता है, मतलब आपका एमसीक्यू जो बेस्ड टेस्ट है वो आपका सीबीएसई कंडक्ट नहीं करवा पाता है, तो उस केस में क्या होगा, जो आपको फाइनल मार्क्स मिलेंगे, वो कैसे मिलेंगे, वो आपको मिलेंगे जो टर्म 2 है उसके बेस में, प्लस आपके स्कूल के एग्जाम, स्कूल के एग्जाम समझ लो, स्कूल में असेसमेंट टेस्ट होंगे उनके बेस में, आपके प्रैक्टिकल्स के बेस में और आपके प्रोजेक्ट्स के बेस में। ठीक है, और अगर ये जो टर्म 1 है ये आपका वो ऑनलाइन कंडक्ट करवाते हैं, इस केस में अगर वो ऑनलाइन कंडक्ट करवाते हैं और टर्म 1 इसके अंदर इंक्लूड करते हैं, अगर इसके अंदर टर्म 1 क्या करते हैं, इंक्लूड करते हैं, तो इसकी वेटेज को कम कर दिया जाएगा, वेटेज को रिड्यूस कर दिया जाएगा, फिर इसकी 50% वेटेज नहीं रहेगी। कब? जब टर्म 1 में कोविड सिचुएशन की वजह से नहीं हो पाए और टर्म 2 आपके हो पा रहे हैं तब। ठीक है, दूसरा केस, अगर आपका जो टर्म 1 है वो हो जाता है, ठीक है, बट जो आपका टर्म 2 है वो आपका नहीं हो पाता है, तो फिर फाइनल एग्जाम, फाइनल मार्क्स कैसे मिलेंगे? जो फाइनल मार्क्स हैं वो आपको कैसे मिलेंगे? फाइनल मार्क्स आपको मिलेंगे स्कूल एग्जाम्स जो स्कूल के एग्जाम्स हैं उनके बेसिस पे, फिर टर्म 1 के बेस पे, और प्रैक्टिकल एंड प्रोजेक्ट्स के बेस पे, ठीक है। और अगर किसी वजह से आपके जो टर्म 1 है वो भी नहीं हो पाता है और टर्म 2 भी नहीं हो पाता, दोनों ही नहीं हो पाते, तो फिर आपको मिलेंगे स्कूलों के असेसमेंट की वजह से, स्कूल के असेसमेंट प्लस प्रैक्टिकल्स पर प्लस अटेंडेंस, इनमें भी सब में अटेंडेंस आएगी, वो स्कूल वाले खुद डिसाइड करेंगे, अटेंडेंस प्लस प्रोजेक्ट्स। तो लास्ट कंक्लूजन क्या है, आपके 2 टर्म होने ही होने हैं, ठीक है। तो आपको एमसीक्यू प्रिपेयर करने ही करने हैं। तो अगर आपको एमसीक्यू प्रिपेयर करने हैं मैथ्स के रिलेटेड तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि मैं कल से आपके मैथ के एमसीक्यू ऊपर चैप्टर वाइज वीडियोस डालने वाला हूँ। बेसिक से लास्ट तक सब एमसीक्यूज हम इसके अंदर कवर कर लेंगे। I hope कि आप मेरे साथ जुड़ोगे और हम मैथ को फन वे में भी बोल सकते हो, सिंपल वे में भी बोल सकते हो, इंजॉय करके एमसीक्यू सीखेंगे। Thank you, have a nice day.